आज के Kurti Cutting Lecture में हम theory number 14 से शुरू करेंगे। शोल्डर ढाल का मार्क किया हुआ है वह शोल्डर कटिंग मार्क है। आर्मर लंबाई के लिए हमेशा यहीं से माप लेना है, शोल्डर की सिलाई से नहीं लेना है। अब आर्मर लंबाई का मार्क करें और वहाँ पर सीधा मार्क करें। यह अपर चेस्ट का माप है। ड्राफ्टिंग में समझते हैं, यहाँ पर मार्क किया है वो शोल्डर स्लोप का रेडी मार्क है और उसके बाद बाहर वाला जो मार्क है वो शोल्डर ढाल का कटिंग मार्क है। तो ये कटिंग मार्क है, वहीं से ही आर्मोल लंबाई का नाप लेना है। यहाँ चौदह नंबर में लिखा है कि यहीं से हमें आर्मोल लंबाई का नाप करना है। मेजरमेंट चार्ट में देखें कुर्ती के लिए आर्मोल लंबाई मापने का तरीका। बॉडी माप अपर चेस्ट में लूजिंग लगाने के बाद छः से भागाकार करके उसमें जीरो पॉइंट पचहत्तर इंच अधिक लो। अपर चेस्ट बॉडी माप पैंतीस इंच है, उसमें दो इंच लूजिंग लगाने पर थर्टी सेवन इंच बनेगा। थर्टी सेवन इंच का छः भाग करना है, उसका आंसर आएगा छः पॉइंट वन सिक्स प्लस जीरो पॉइंट पचहत्तर ऐड करना है तो आंसर आएगा सिक्स पॉइंट नाइन्टी वन। छः पॉइंट पचहत्तर और एक पॉइंट आर्मर लंबाई का नाप बनेगा। आर्मर लंबाई का स्पेशल पेज बनाया उसमें समझे, आपने जितना इंच लूजिंग लगाया हो उसके अनुसार जो रेडी माप आएगा उसका डिवाइड छः करना है और जो जवाब आएगा उसमें जीरो पॉइंट पचहत्तर इंच ऐड करना है और बाद में जो जवाब आएगा वो फाइनल आर्मर लंबाई का नाप बनता है। ये शोल्डर स्लोप का कटिंग मार्क से मेजर टेप को इस तरह रखना है और सिक्स पॉइंट नाइन्टी वन यानी साथ में एक पॉइंट कम यहाँ पर आर्मर लंबाई का मार्क करना है। इस तरह यहाँ बाहर की तरफ से मेजर टेप रखकर आर्मर लंबाई का मार्क करें और यहीं पर एल शेप स्केल से सीधा मार्क करना है। यह अपर चेस्ट का लाइन बनता है। अब नेक्स्ट पॉइंट पंद्रह नंबर में समझे, शोल्डर सिलाई मार्क से आगे का टक्स पॉइंट की लंबाई और टक्स दूरी का मार्क करें और वहीं से सीधा मार्क करें। यह मेन चेस्ट का माप है। यहाँ पर पंद्रह नंबर में देखें, एपेक्स पॉइंट यानी आगे का टक्स पॉइंट का नाप है सवा दस इंच और टक्स का अंतर मेथड के अनुसार बॉडी माप मेन चेस्ट का दस भाग करने पर three point sixty five answer आया है, यानी साढ़े तीन इंच और एक पॉइंट। यहाँ ड्राफ्टिंग में देखें, पहले शोल्डर सिलाई का मार्क करना है और उसके बाद यहाँ पर एपेक्स का गैप करना है और शोल्डर का सिलाई मार्क से ही एपेक्स लंबाई का मार्क करना है। सवा दस इंच यहाँ पर इस तरह से नाप बनेगा। यहाँ पर पहले आधा इंच का मार्जिन रखकर ये सिलाई मार्क करना है। अब एपेक्स का गैप साढ़े तीन इंच और एक पॉइंट है। यहीं से सवा दस इंच एपेक्स लंबाई का मार्क करना है। अब यहाँ पर एल शेप स्केल से सीधा मार्क करना है। यह मेन चेस्ट का लाइन बनता है। अब नेक्स्ट पॉइंट सोलह नंबर में समझे, रेडी मेन चेस्ट राउंड का चौथा भाग का मार्क करें और मार्जिन का माप अलग से रखें। मेजरमेंट चार्ट में देखें, मेन चेस्ट का बॉडी मेजर साढ़े छत्तीस इंच है, इसमें हमने डेढ़ इंच लूजिंग लगाया है तो थर्टी एट इंच रेडी बनेगा। इसका डिवाइड चार करने पर साढ़े नौ इंच चौथा भाग रेडी बनेगा। तो ड्राफ्टिंग में देखें, ये मेन चेस्ट की लाइन पर साढ़े नौ इंच ये चौथा भाग का नाप रेडी है और उसके बाद मार्जिन का मार्क अलग से करना है।
यहाँ पर साढ़े नौ इंच पर मार्क करें और मार्जिन का सवा इंच नाप अलग से रखें। अब नेक्स्ट पॉइंट सत्रह नंबर में समझते हैं। रेडी अपर चेस्ट राउंड का चौथा भाग का मार्क करें और मार्जिन का माप अलग से रखें। मेजरमेंट चार्ट में सत्रह नंबर पर देखें अपर चेस्ट का बॉडी मेजर पैंतीस इंच है। यहाँ पर हमने दो इंच लूजिंग लगाया है तो थर्टी सेवन इंच रेडी आया है। इसका डिवाइड फोर करने पर सवा नौ इंच चौथा भाग रेडी बनेगा। Drafting में देखें यहाँ पर सवा नौ इंच अपर चेस्ट राउंड का ये रेडी मार्क और सवा इंच मार्जिन का मार्क बनेगा। इस तरह से हमें मार्क करना है। यहाँ पर बॉडी मेजर लेने के बाद हमने जिस तरह का लूजिंग लगाया है, जैसे कि अपर चेस्ट में दो इंच, मेन चेस्ट में डेढ़ इंच, कमर राउंड में तीन इंच, कट राउंड में डेढ़ इंच और हिप राउंड में दो इंच, इस तरह का ये जितना लूजिंग लगाया है ये मीडियम फिटिंग पहनना चाहता हो उनके लिए है। अगर कस्टमर ज़्यादा लूज पहनना चाहता है तो यहाँ पर लूजिंग की मात्रा हमें बढ़ानी होती है, जैसे दो की जगह ढाई या तीन इंच करना होता है, मेन चेस्ट में डेढ़ की जगह दो या ढाई इंच करना होता है। और अगर कस्टमर टाइट फिटिंग पहनना चाहते हैं तो दो की जगह डेढ़ या एक इंच करे, मेन चेस्ट में डेढ़ है तो वहाँ पर एक इंच या आधा इंच करे। वैसे ही कमर का नाप, कट राउंड का नाप में आप चेंजेस कर सकते हैं। लेकिन कस्टमर का बॉडी मेजर लेते हैं वो एक ही तरह से लेना होता है। स्पेशली ढीला नाप नहीं लेना है या स्पेशली टाइट नाप नहीं लेना है। जिस तरह से आप रेगुलरली नाप लेते हैं उसी तरह से लेना होता है और उसके बाद कस्टमर की चॉइस के आधार पर लूजिंग कम या ज़्यादा करना पड़ता है। अब नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं अठारह नंबर। अपर चेस्ट से मेन चेस्ट और मेन चेस्ट से कमर लंबाई तक स्केल का गोलाई वाला शेप से मार्क करें। Drafting में देखें स्केल का गोलाई वाला शेप अपर चेस्ट से मेन चेस्ट और मेन चेस्ट से कमर तक ये गोलाई वाला शेप का मार्क करना है। अपर चेस्ट और कमर की तरफ आपको इस तरह स्केल रख देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको देखना है ये मेन चेस्ट की लाइन पर ज़्यादा से ज़्यादा आधा इंच तक हम गोलाई का शेप दे सकते हैं। उससे ज़्यादा यहाँ पर गोलाई देंगे तो पहनने के बाद यहाँ साइड पार्ट से झोल आएगा, यानी अच्छा फिटिंग नहीं आ पाएगा। अगर यहाँ पर आधा इंच से ज़्यादा गोलाई बन रही है और कस्टमर साइड डार्ट भी पहनना नहीं चाहता है तब हमें कमर राउंड को ज़्यादा लूज करना पड़ता है ताकि यहाँ का शेप मेंटेन हो सके। ये सब हम प्रैक्टिकली अलग से समझेंगे। फिलहाल हम ये बेसिक लेक्चर पूरा कर लेते हैं। यहाँ पर पहले आर्म कवर स्केल से थोड़ा गोलाई वाला शेप का यहाँ मार्क करना है। इसके बाद यहाँ पर दोनों तरफ आधा आधा इंच का मार्क करना है। अब ये स्केल से आपको अपर चेस्ट से मेन चेस्ट तक ऐसे मार्क करना है और मेन चेस्ट से कमर तक ऐसे मार्क करना है। इस तरह मार्क करने पर यहाँ पर कोना नहीं बनेगा और यहाँ पर गोलाई का शेप अच्छा बनेगा। हर छोटे छोटे पॉइंट को ध्यान में रखना जरूरी है, तभी आप अच्छी तरह से फिनिशिंग वाला मार्क कर पाएंगे। अब यहाँ की तरफ देखें तो इस तरह से यहाँ पर ये एक स्क्वायर शेप बना है, तो यहाँ पर भी हमें एक स्क्वायर शेप बनाना है। तो आज के लेक्चर में हमने यहाँ तक जितने पॉइंट समझाए हैं उतने पॉइंट तक ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। अब नेक्स्ट लेक्चर में उन्नीस नंबर से शुरू करेंगे। आज का ही आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।